मुझे भी नहीं पता था, इसके लिए मैं क्लियर करना चाहती हूँ, आप लोगों पताना चाहती हूँ, कि मेरा क्यों कैसे क्लियर वा डियेक्शन को करने के लिए, फिर जब जूट बोला गया, मेरे शाधी हो गई, साधी होने के बाद जब मैं तिलमेदी जी के घर गई, मुझे भी चाह पीने के यादत थी, सुबह में जब मैं उटी, नहाई तो ही मुझे रखा अभी मेरे लिए बढ़िया चाह, बिस्कित भाई हूँ, केस्ट के रूप में अभी इंके घर में, मुझे कुछ अच्छा मिलेगा, है नहीं मिला मुझे, मुझे क्या ब्लैक कॉफ सुली, उसने बोला, ये पॉफी ये पीजे, मैंने कहा आज तक मैंने कॉफी पी नहीं, तो मैं पॉफी करूप ये काली, मैं तभी नहीं कुछ दूब हूँ, मुझे दूध वाली पढ़िया, चाह बो सके तो बना दो, तो उसने बोला नहीं, वो चाह वो काफी काफी देर जब कोफी बाहार आई तो तुरिवरी जी ने देखा बोला कि मैं कॉफी पिज़ है था उसने पिया नहीं तो घाल में सब लोग बोले कि नहीं नहीं पियेंगे यह खुद वो काफस लेका बोले मैं भीकने नहीं तूँगा मैं इसमें पैसा लगाया हूं मैं प्रेकने नहीं तो आज यही पिलाओंगा इसको यूपी में जितने भी मैं और जगेत के नहीं बोल सकती पर दियूपी में यह बहुत होता है मेरा ही जिक्का चलेगा मैं बहुत मैं टकराता हूं लोगों का तो मैं उनके नहीं कैसे नहीं पिएगी वो लेकर के कॉफी वापस आए और मेरे से बोड़े इसको प्यो मैंने का मैं नहीं प्योंगी यह कोड़े प्यो मैंने का मैं नहीं प्योंगी यह कोड़े प्यो मैंने का मैं काली चाय प्यों ना में नहीं पता है की बंदा करता क्या है, अब तक तो वर यही है संरकारी जॉब है, मेरे दिमाइक betting में रिखे जब पर को सबसेटों तो मैं नहीं माने में अगार में भी जिर्धी थी मैं जिर्धी थी क्यों कि मैं पहुत चोटी फैमिली में थी मैं यार्ता तो टा Relig जान फिर मिरजवा उन काम ते ती अधम अवहराा मैंधिक दागु के साथन में लगए तू गज़ी थी तू मैं तो बहुत लाड़ प्ले डेए क्योंकि मेरे दिमार पे सिझे एक चीज थी, कि मुझे अपने जिने के सबसे बड़ी वकील वखीला है. मेरे दिल और दिमार पे वकालत का भूल चढाताया. क्यों चढाताया क्योंकि कही न कहीं मैं गौं और सहर से रिलेटेड थी, गाँ में मैं देखती थी, लोगों को खाने के लिए पैसा नहीं रहता था महिलावा की सरीर पे कपड़े नहीं रहते थे, बच्छों की कपड़े नहीं दुरूस्त है मगर वकील को देने के लिए पैसा आ जाता थे लोग मुकदमे पे मुकदमा ठोकते थे, दिवानी जा जाता कि दिवाने हो जाते थे, मगर घर की इस्तितिया चिला चिला के कहने होती थी कि मुझे पैसा चाहिए मुझे बढ़ लो घर कह रहा है मुझे दुरुस्त करो मैं टपा करा हूँ वारिश में बैठने लायक नहीं चाहिए पर लोग नहीं समझते थे थोड़ी सी जमीन के लिए उस जमीन से दस बुना ज्यादा पैसा वकील को देते थे दस बुना ज्यादा पैसा मगर उनकी समझ में नहीं आता था तो यह परिस्थिया मैंने बहुत नस्दी से देखी थी कहीं न कहीं मकर यह होता है ना कि जब आप जिस समाज में नहीं रह रह के रखे हैं उस वकील को देखो जिसका नाम जिससे मिलने के लोग को अपोइमेंट लेना पड़ता है तो वो चीज मेरे दीमाथ में थी तो मैं भी जिद्धी थी इसलिए वो कॉफी पिरहाल मैं नहीं भी वो कॉफी मैंने वापस कर दी मैं चार दिन त्रवेदी जी के घर में रही चार दिन ना मैंने चाय पिया ना कॉफी पी और यह जिद्धी थे इन्होंने मुझे कॉफी के लाओ दुसा कुछ पीनिय को भी ने दिया मगर वहीं मुझे पता चला वो डबी मैं जब देखी कीचन में जा तो मैंने का यह सब क्या है तब ही मुझे पता चला वहां प तो मैंने का ठीक है तो वह कॉफी रखे हुई थी फिर मैंने पूछा कि मम्मी बोले थी कि आप यही काम पर तो यह क्या काम है आप तो फोन वाले में हो ना तो तो तब तिलवेदी जी ने बता है कि मैं फोन नाले मैं नहीं हूँ सचा ही यह है कि मैं कोई जॉब सरकारी नह लमीर करता हो, मैं नेट गार को टी करता हूं. अब तो मुझे और नहीं पता, कि नेट वक्ट क्या हुआ। मुझे बिल्कुल नहीं जानकाई थी कि नेट वार किट शतना की जैसा भी हलता है. कुछ भी नहीं पता था, मुझे अश्या कोई ऐसा था हिने डॉक्तार इंजीनियार आप बड़ा बिजनस फोल लो आप दुकान फोल लो ग्रोसरी की कुछ भी ऐसा काम करो यह सब था मेरे पास में पर ही नेटवर मार्केटिंग के बारे मुझे बिल्कुल भी चांगता ही थी तब ही मैंने कहा कि यह सब क्या बता रहो तब त्रिवेधी माबाप में खेल दिया मेरे साथ में अब मैं क्या करूंगी अपना समाच डोली चड़के जाना और अर्थी से निकलना कई जा नहीं सकते कुछ करने सकते एंदम बेबस नाचाथ जब मैं चौटे दिन धर पहुची मैं मेरे पिता जी को पकड़ कि इतना रोई थी कि जहर द करते हैं मुझे कुछ ऐसा करें मकर ऐसे क्यूं किये मेरे साथ में इतना पड़ आपने अंजय क्यों किया मेरे क्या सपने थे मैं क्या कुछ सोचा था मैं मतलब सबस्टी मैं एक समाच जबा करूंगी इस तरीके के वकील ने बनुगी कि लोगों की इतनी वो करूं जबवत करनोंगे मदद करूंगे क्या कुछ मेरे दिवाग में चला था आप में तो मुझे एक तब खत्म कर दिया ये क्या कर दिया तब मेरे पिता जी ने बोला ऐसा क्या हुआ और मेरे पीता जी की इस्तिती इतनी खराब की उन्ही उसी कारण से बिशादी बहुत जनवाजी में कर कुकि मेरे पिता जी पॉस्तमा काट था ता हुं बिमार रहते थी, बहुत जज़ादा बिमार रहते थी इस वज़े से पीता जी निश्कार्य क्या हुआ और मैंने का पापा वो लडचा कोई सर्कारी जॉब नहीं करता है वो लड़का कोई सरकारी जॉब नहीं करता है, बल्कि वो पता नहीं क्या चाहा है, वो कॉफी और डबा सपा लेकर बेजता रहता है, तो एक पिता होता है उसको भी दर्द हुआ, मेरे पापा को भी बहुत अपुला ऐसा क्या, मैं कहीं हाँ, वो भी, मैंने ऐसा को बोलागी स्टैले में हो रख्की जाते हैं और दिन भर गूमते हैं शाम को आते हैं, जैसे अपने गाव में फेरी वाले आते हैं, वो हालात हैं, क्या हो गया, तब मेरे पिताजी को भी बहुत जट जढ़ा लगा, बहुत ज़्यादा जटका लगा, मगर फिर केंकि बाप बाप होता ह तो भले इन चीजों को सुनके वो हतास हुए थोड़ी देर के लिए परिशान हुए फिर भी मेरे पिता जी ने कहा कि बिटिया कोई बात नहीं जो लड़का भेरी करके भी इतना पैसा कमा लेता है वो अभी आपको मुखा नहीं रखे तो जरूर आपकी जिन्दिके अपर पि मुझे शांत औरला दिलाई कहीं नकहीं मुझे थोड़ा सा ढादस बनाया मगर हहना सब्सक्राशा रखे मारा लाता है तो पर क्या कुछ कर भी नहीं सकती थि हान पहा मेले कटे हुए थाойтиक है मुझे एक ठीच की थवड़ा सा खूजी थी कि पढ़ाई कर रही हूँ क्रेजिशन कम्प्लिट हो जाएगा, मैं यही रहूं की, मैं यहां से जाओं की नहीं, और मैं यूनिसेट में पढ़ा रही थी, मुझे पांच जार रुपे महिने का मिल ला था यूनिसेट से, तो वहा से मैं अपना स्लिटल करूँगी, उपना जीवन बना लूँगी, तो मैं अग्दब सांथ थी, फिर क्या हुआ, तीन महीने भी नहीं पीते, यह मुझे जॉब से चड़वा दिये, बोले मुझे जॉब पसंद नहीं, तुम जॉब में करो ती, सिर्फ तीन महीने साधी केह फरवरी में साधी हुए और मही में मुंबई आगे थी, यह मुझे मुंबई लेकर के आगे, जब मैं मुंबई आई, तो मैं कुलाबा एडिया में रही, वो छोड़े से रूप में मैं निकलती रही थी, खिड़की से खाली, ऐसे जहांती थी, मैं रोती थी, घात दी, समझाते भी थे, परिशान मतो, बहुत अच्छा होगा, यह होगा, मैंने का तुम मुझे पहले अपना रुप्या दिखाओ, तो कमाते क्या हूँ, कितना कमाते हूँ, मुझे तुमारी इंकम देके ली है, डायमंड घो चुके थे प्रोईदी जी, और यह मुझे एटियम मे पैसे निकाल के दिखाए, तो इनका चे उस समय पच्छपन हजार रुपे आया, पच्छपन हजार रुपे की जब मैंने देखी, इनकी मंतिली इंकम है, मन को थ्वा सानती हुई, जाने तो मुझे क्या करने का, पच्छपन आब मेले, मैं अपना खाउंगी, प्योंगी, अ सब्सक्राइब की काम जाने मुझे और कॉन सार्टिपा बेचने जाने जाने का है, पर यह नहीं पता था एक देन यह परती धिमाग से चला आया, मुझे भी पदल देखा, अश्वन ऐसा यह तो मैं इनको चेंज कर ले दा हूंगी, यह उल्टा मुझे चेंज कर देंगे, इसा कुछ भी नहीं था दिवारी फिर क्या हुआ कि ये देरे-देरे करके मुझे बोले कि मैंने कहा अभी मैं कब तक रहा हुआगी मैं यहाँ छे महीने रहे के फिर वापस उल्यूपी चली रही और मैंने का आप मैं दुबारा मुंबाई नहीं चाहुँगी मैं दुबारा मुझे शहर पसंद नहीं, मुझे बहुत कंजिस्टेट है, वहां पे खुला अगुला संद नहीं, तो मैं यहां रहोगी, फिर नहीं रूपने दिये यह, बोले नहीं आपको रहना नहीं है, फिर मेरा बेटा बड़ा वाला हुआ, देलेबरी आही हुई, है दुबार। नहीं जएगला हुई, मुझे बहुत बसंदा खरमें घृए, तो मुझे और मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे, मैं सोर जए ति, कास मै यह रहना है थी तो अछ्छा था, बहुत बढ़िया मुझे बहुत अच्छी जगे लगी वो, नहीं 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 पे आ कि वो बिटकु लेकदम डॉक्टर बोले कि अब इनको लेकर के जाओ, यह बचेंगे नहीं, छे महीने हो चुके थे, और फिर भी मेरी शादी को साल नहीं पूरा हुआ था, मैं बहुत परिशान हुना थी, कि अगर पिता जी को कुछ हो गया, तो लोग बोले कि सालगर भी शा इनके पास जादा समय नहीं है, और जिसको अस्थमा का अटायक आता है, इस्वर नकरे किसी के गर में किसी को कोई विमारी आए, मैं तो बोलती हूं, पर जिसको अस्थमा के प्रप्रम होती है, इतना खतरनाक होता है, कि वो बैठीन लेट, लेट तो सकता ही नहीं, सिर्फ बैठी रहते थे, दो-दो-तीन तिर रजा ही लगा के उनको पठाया था, फिर भी वो उचलते थे, बिस पर के असे लगता था कि अब शांस उकर जाएगी, आप आप सम निकल आती थी, जुबान निकल आती थी, पैर हाँ ठंडे हो जाते थे आदे-आदे, ये इस्थिती थ तो दल लगता था हम लोग सिर्फ बैठी रहते थे, कितनी राते तो सोई नहीं थे, यहां से मैं भाग के गई देखने के लिए, और जब पापा के स्थिती देखी तो बहुत अंदा से तकलीफ हुआ, मैंने का ममी चलो यहां डॉक्टर को दिखाये, लखना उससे सारे डॉ मैं मना करती है, जब भी इनको अकेले में बाती है, कि चुछ हो जाएगा तो जहां पंदा दिल में डॉक्टर को ले, तहां तुम पंदरा घंटे में निप्टा दोगे, लोग बोलेंगे, कि अच्छा पेटी दमाद आये, यहां जी आने आये, कि मारने आये, क्या खिला जानकारी नहीं होती है, तो वो ऐसे ही अमनों रियक्ट करते हैं, सही है, हमेशा चमतकार को नमस्कार किया जाता है, जो चीज चमतकार नहीं दिखाते है, उसको कोई यकीन नहीं करता है, वही चीज मेरे साथ मेरे साथ मेरे साथ मुझे इतना डर लग रहा था, और मैंने को जोज का असल बहुत बड़ा होता है, यह आप लोग भी मानते हों कि जितने भी पुरा ही रिडर वो सब लोगते हैं, कि आप जैसी आपके सोच होगी ना ऐसा ही आपके साथ गड़ी कोगा, तो मैं बहां तक सोचती ही नहीं थी, यहां तक मेरा दिमाग डियक्शन में नहीं ज पर मेरी मम्मी नहीं मानी, मुझसे छुपा करके उन्होंने कहा नहीं बेटा, खिलाती हूं, शायद पापा को कुछ हाराम मिल जाए, दरते-दराते मम्मी कॉफी पिलाना चालू की, अर्जी जील खिलाना चालू की, आप से बताँ कि पंद्रा दिन के बाद में जो सांस उन मैं इतना असर दिखा ना, तो मन को थोड़ा सा, मैरी मम्मी भी बोली कि बिटिया लग रहा है ठीक हो जाएंगे, लग रहा है ठीक हो जाएंगे, अग्रेजी दवाया भी थोड़ी चलती थी साथ में, दीरे-दीरे-दीरे करके आपको बताओं कि एक महिना में घर पे रही पापा के जो है उसमें बहुत फरक आया, वो थोड़ा बैटे थे, कुछ खिलाया प्राया जाता था, तो खापी भी लेते थे, बोल बना के उनको अरजीजील दिया जाता था, वो भी पी लेते थे, और मैंने जब देखा कि अब कंडिशन ठीक हो रही है, तो मैं फिर वाप पीताजी को एकदम सौस्त, एकदम ठीक देखा, इतना ठीक देखा कि जो बेक्ती लाठी लेकर चलने के लायक हो रहा थे, वो बिना लाठी टेंडे के खुद से अपनी पेंसल निकलना, खुद से सब जगे जाना आना, अपना सारा कारिभाल संभालना, वो करने लगे ना, मेरे मन को एक जगा, एक जगा अजीब सा बिस्वांस जगा, ये प्रोड़क नहीं है, मुझे चलूने, के बाद कहि grading है, आज मेरे माँ, मेरे फिताजी मेरे पास इस प्रोड़क के कारण है, पता ने लग अपने लोग अपने पितापो खो दिया हUNGए, ये सबी मारी के तो मुझे इसके बारे में बात करना चाहिए. और मेरा क्यू महीं पे किलिया हुआ, तब मैंने मन में ठाना की अब डीक्सन के बारे में थोड़ा सा सोचु हुए. थोड़ा से इसकी तरफ में प्रभावी तोगी और ये चमतकार देख करके मेरे मं में लगा कि नहीं आप मैं dé lasted करूं और मुझे क्यों करना चाहिए कुछ करना चाहिए इसलिए नहीं चाहिए वहां तक मेरा दिमाग पैसे को ने करकंट सिर्फ नहीं था सव्लीज कि बीमारी से लोगों ko बचा सकतीica कि इतनी बड़ी बीमारी से लोगों को बचा सकती हूं और मैंने फिरतेयां से काया कि मैं कैसे प्रोड़जें बात था जोटा बच्चा था अकसर ये मुझे मीटिक में ले जाते थी आज यह बच्चा अपर करते थे तो मैं मीटिंग में बढ़ती थी यह मीटिंग में बढ़ती थी तो मैं फड़ दियर बच्चों को लेकर कि इस तरह में सीखती थी पिर चब नहीं कभी चाना हो पाता था तो भूद तरवेदी जी घर में मुझे बताते थे इस प्रोडेक्ट यहिक है दो को थ нужен कि मैं बोलते हैं मैं बोलते हो क्यों सुधार जो पहले कुछ सुधारो आपने परदभारो कुछ वह गुरू Ł liquid मी भून ढ Annay हो जो दूसरों को छिछा दे करके चेळा बना दे असफर बनादे सब आप ने घर का परिवर्तन ले करके आओ, अपने अपनों तो परिवर्तन ले करके आओ, कम से कम आज wildi जी दुनिया के लिए गुरू बने या ने मेरे लिए तो गुरू बने ना मेरी सिंदगी में तुझ अपना नहीं जाती थी, जिसका कोई अस्थित्यू ही एक तरीके से नहीं आज उसको लगभग दुनिया जान रही है है ना हिंदुस्तान जान रहा है आज इसकी यह वैलू है कि अगर मैं कहीं जाती हूं तो मुझे कंपनी बोलती कि हाँ आपके जाने आने का खर्चा हम देंगे आप जाहिए अगर वो मुझे नहीं बताते हैं यह रास्ता नहीं सुझते तो साथ मैं नहीं जाए मैं लाकोनी करोड़ों कमा लेती पर किसी घर में बैठी होती हो यह मुझे जान रहा हूं है बात की नहीं तो इस वज़े से आज मुझे बहुत खुशी होती इस बात के लिए तो जब यह तो किया हूँ और मैं अंधेरी ही आगरी अंधेरी में रहती थी वहां पे बुझे बूखे तो कर दो कन Hei ना मुझे लिखा थी बड़िवकील पर चलियों तो मैं पता था विकालत में कितना बात की-जाती है refrigerant तो बहुत आपको पाफी का पाच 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 मुझे कॉफी देना सुनुकिये जिस व्यक्ति को मैंने बोला था उसकी कोई दुकान नहीं है वो एक बैग में डब्बे भरके चलता है आज वो व्यक्ति मुझे डब्बे बरके चलने नहीं बना और यह मेरे से बोलते थे जब भी मैं अधेरी में हरसा हायर वट पर रहते थी शाम को जब बिल्डिन से बोलते थे शाम को जब भाजी लेने जाना ना तो यह पाच पाच कॉफी लेकर जाना वो बेच के आना और यह पैसा आपका मेरा नहीं है वो पैसा आपका और MRP पे दो Sisnaabhe नहीं जो कमयर दिन लेकर लोग हैं और टो दिन लिए। 15 दिन तक गई कभी बात करने में डर जाती किसी कर चिंधरा देकर डर लग जाता बापरे में it यह तो बहुत पढ़े लिकें, अरे यह तो बहुत पैसे वाले लोग हैं, अरे यह तो दुकान है, यह तो मकान है, इतने सारे ख्याल, बहुत सारे, जाती आती, जाती आती, हमेशा क्या होता है? हमेशा यह होता है कि हम लोग अपने से नीचे वाले पर जाजर बढ़ाते हैं, कि मेरे से नीचे बाला कौन मिले। आपये है। कम पड़ा लिखा ओ, कम पैसे बाला हो, जिससे मैं खुलके बाइद कर सब्सक्राइब, के हरेकती बात करो लिए नेचे भाली है. मेरी मेरी नजरे रेता है, कोई नीचे वाला मेरे तुमारी मेरी आपकर करूए. एक वहाँ पर बाई आती थी, सब्जी बिल, उसको गढ़िया बाई की प्रॉब्लम थी, वो सब्जी लेकर तोकली उसका बेटा लेकर के आता था, वहीं पर जहाड था, एक खुब बड़ा सा, उसे के नीचे वो बैरती थी, सब्जी बिल, तो मेरी आज भी मैं दुआ करती और इश्वर से बोलती हो, जहां भी हो, जैसे भी बहुत खुश हो, स्वस्थ हो, मस्ट हो, अच्छी हो, उसका आतिर बाद मुझे लगा, आज उस महिला के कारण में लायग बनी, कि मेरा कहीं नहीं बिस्वास जगा, बात करनी का, तो मैं हमेशा लाती, उनको, मैंने एक ब बोलती, अच्छा, आप नहीं बोलूगी, ठीक है, मैं एक दिन सब्जी लेके चली आई, तो तो फिर मैं गई, मैं गई, मैं रोज जाती हो, सब को बोलती, कोई नहीं लेता, एक जूस वाला था, उसको बोली, तो भी नहीं लिया, तो यह बोली, की अच्छा, बात तो करो, तो फिर मैं एक दिन गई मैंने कहा एक दिन मैंने फिर उसको फ्रेसर डार के बोला वो परिशान बहुत रहती थी मैंने कहा मौशी एक मेरे पास जड़ी बूटी का पाउडर है मैं बोड़ी मौशी मेरे पास एक जड़ी बूटी का पाउडर है वो इसमें ही काम करता है मैं गाउंसे ले करके आले हूँ अगर ये पाउडर आ प्योगी ना तो आपका स्वेलिंग कम हो जाएगा आपका हाथ जो थोड़ा तेड़ा तेड़ा हो और सीधा हो जाएगा और द और एक पाउच को उसने दो दिल पिया अपीने के बाद में जब वो आई उसको क्या अच्छा लगा क्या नहीं लगा मैं नहीं जानती वो इतना मैंने उसको भी नहीं पूछा खुलके वो दूसरे दिन सामने से मेरे से बस इतना बोड़ी वो जो जड़ी पूटी का एक पाउच, फिर चार पाउच, फिर एक डबा, फिर मैं छे महीने रही अंदरी में, छे महीने वो बराबर प्रोड़िक लेती थी और सिर्फ ब्लैक कोफी, मगर वसी जगे से मेरा विष्वास जगा, और क्योंकि मुझे ना सुनने की आदत नहीं थी, मुझे बहुत खाब, म यह मुझे हमेशा बोलते थी, अरे ना सुनने की आदत डालो, मैं नहीं हूँ हर जगे तो सुन दोंगा, तो उसे लगता है, नहीं सुनेंगे, ठीक है, तो ना सुनने की आदत डालो, फिर दीरे, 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 उन्होंने मुझे ना सुनने की आदत ले, और जब मै पहर निकरने लगी, मिटिंग में जाने लगी, तो लगा कि सबका निकरने लगी,